मैं डॉक्टर Amit Bhatnagar, पंतनगर विश्वविद्यालय में सस्य विज्ञान विभाग कृषि महाविद्यालय में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हूँ और इस चैनल के माध्यम से मेरा यही प्रयास है कि किसानों तक सही जानकारी पहुंचे ताकि उसका लाभ अपनी खेती में ले सके। आज जो मैं बात करना चाहता हूं वो ये है कि जो गेहूं की फसल है या कोई भी दूसरी फसल है, जैसे उदाहरण तो मैं गेहूं का ले रहा हूं इस समय, क्योंकि गेहूं की फसल इस अवस्था में आ रही है जिसमें बालियां आ रही हैं, तो उस समय जब बालियां आ रही हैं और दाना बनता है, तो मैं पहले भी वीडियो अपलोड कर चुका हूं, ऐसी अवस्था में पोटेशियम और बोरोन का बहुत महत्वपूर्ण काम होता है। ये दोनों ही तत्व जो शुष्क पदार्थ बने हैं या जो ड्राई मैटर बने हैं या जो फोटोसिंथेट्स बने हैं, उसको पत्तियों से बालियों तक ले जाने में बहुत सहायता करते हैं और उससे दानों का आकार बढ़ता है, दाने मोटे होते हैं, उनका वजन बढ़ता है और उपज भी अधिक मिलती है। अगर पत्तियों में जो फोटोसिंथेट्स बने हैं, कार्बोहाइड्रेट बने हैं, अगर वो दाने तक ना पहुंचे तो दाना छोटा रह जाता है। तो ऐसी अवस्था में अगर फसल में कमी हो रही है तो पोटेशियम और बोरॉन का स्प्रे करना चाहिए, बहुत लाभदायक होता है। लेकिन स्थिति यह है कि दोनों का स्प्रे हमें तभी करना है अगर उसमें कमी है। अगर कमी नहीं है तो हमें उसका छिड़काव करने में कोई फायदा नहीं होगा और बोरान के केस में तो हो सकता है हमें नुकसान हो जाए, क्योंकि बोरोन की विषाक्तता मतलब टॉक्सिसिटी बहुत जल्दी हो जाती है। लेकिन सामान्यतः बहुत किसान पोटेशियम का पूरा उपयोग नहीं कर पाते हैं, जमीन में पोटेशियम की समस्या रहती है और ये पोटेशियम का बहुत महत्वपूर्ण काम होता है सीड के जर्मिनेशन से, बीज के जमने से लेकर के फसल के पकने तक। तो और इस समय अगर पोटेशियम कम रहता है तो बढ़वार तो कम होती होती है, दाने भी कमजोर रह जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में अगर आप देख रहे हैं कि पोटेशियम की कमी हो रही है तो पोटेशियम का छिड़काव आपको करना चाहिए जब बालियां निकल रही हो और दाना बन रहा हो, उसी समय करना है, उसके बाद करेंगे तो कोई फायदा नहीं होगा। अब बात यह है कि हम पोटेशियम का छिड़काव करें तो हमें कौन से उर्वरक का छिड़काव करना चाहिए। बाजार में बहुत तरह के पोटेशियम के उर्वरक हैं। अगर मैं उदाहरण के तौर पर लूं तो हमें तीन तरह के पोटेशियम के उर्वरक मिलते हैं। एक जिसमें तीनों तत्व होते हैं, फॉर एग्जाम्पल उदाहरण के लिए ये उन्नीस उन्नीस वाला, जिसमें नाइट्रोजन भी है, फास्फोरस भी है और पोटेशियम भी है। इसमें उन्नीस प्रतिशत नाइट्रोजन है, उन्नीस प्रतिशत फास्फोरस है, उन्नीस प्रतिशत पोटेशियम है। एक है जिसमें पी और के होता है केवल, जीरो बावन चौंतीस, इसमें नाइट्रोजन तो शून्य है और फास्फोरस बावन प्रतिशत है और पोटेशियम चौंतीस प्रतिशत। तीसरा आता है जीरो जीरो पचास, इसमें केवल पोटेशियम है। तो अब हमें कौन सा स्प्रे करना चाहिए? ये एनपीके है, ये मोनोपोटेशियम फास्फेट है, जिसको आप एमकेपी के नाम से भी आता होगा, मोनोपोटेशियम फास्फेट, पोटेशियम को के कहते हैं। और ये सल्फेट ऑफ पोटाश या पोटेशियम सल्फेट के नाम से आता है, एसओपी भी बोलते हैं, sulphate of potassium, sulphate of potash. तो इसमें से हमें किसका स्प्रे करना है जब बालियां निकल रही हैं ताकि दाना बहुत अच्छा बने। तो ये आप इसको जब पूरा वीडियो देखेंगे तो आपकी बात समझ में आएगी कि हमें कौन सा स्प्रे करना चाहिए और क्यों करना चाहिए।
जैसे मैंने भी बात बताई कि जब बालियाँ निकल रही है, फ़सल की बढ़वार उस समय पूरी हो, हो चुकी होती है, केवल बालियों की लंबाई बढ़नी होती है, बालियों के अंदर दाने भरने की ज़रूरत होती है। खासतौर से ये गेहूँ में बड़ी महत्वपूर्ण अवस्था है। और जो बीज जो बनेगा, बीज में जो पदार्थ आएँगे, सूक्ष्म पदार्थ आएँगे, कार्बोहाइड्रेट आएँगे, फोटोसिंथेट्स जो बने हैं पत्तियों से, वो जाते हैं बीज के अंदर, खासतौर से फ्लैग लीफ में जो सबसे ऊपर की पत्ती होती है उसको। और उसको ले जाने का काम, मतलब इसे हम शर्करा परिवहन कहते हैं, कार्बोहाइड्रेट ट्रांसलोकेशन जिसे हम कहते हैं अंग्रेज़ी में, इसको ले जाने का काम पोटेशियम और बोरोन करते हैं। तो अगर हम पोटेशियम की यहाँ बात कर रहे हैं तो यहाँ काम कौन करेगा? केवल पोटेशियम करेगा। तो यहाँ जो है फास्फोरस का और नाइट्रोजन का कोई काम इतना नहीं है जितना कि पोटेशियम का है, क्योंकि ये हमारी बाली है, ये बाली बन रही है, बाली मान लीजिए बाली बन रही है और ये पत्ती है। पत्ती के अंदर फोटोसिंथेट्स हैं, वो यहाँ से यहाँ तक जाने हैं और इसको ले जाने का काम करता है पोटेशियम आयन। तो अब मान लीजिए मैं एनपीके तीनों छिड़क देता हूँ, या आप छिड़कते हैं इसके ऊपर, नाइट्रोजन भी डाल रहे हैं, फास्फोरस डाल रहे हैं, पोटेशियम भी डाल रहे हैं, मान लीजिए येलो उर्वरक डाल रहे हैं, तो पत्ती तो तीनों को लेगी, लेकिन जब तीनों को लेगी तो के की मात्रा कम लेगी, क्योंकि उससे नाइट्रोजन भी लेना है, फास्फोरस भी लेना है, पोटेशियम भी लेना है। तो एक तो पोटेशियम की मात्रा कम जाएगी, दूसरा जो नाइट्रोजन फास्फोरस लेगी वो ले जाने में इतनी सहायता नहीं करेंगे जितना पोटेशियम करेगा। तो एक तो हमने जो एनपीके डाला तो एक तो पोटेशियम का एब्जॉर्प्शन पत्तियों से जो हम छिड़काव कर रहे हैं वो कम होगा, क्योंकि नाइट्रोजन फास्फोरस भी जा रहे हैं और वो इसको सहयोग करेंगे नहीं, तो एनपीके डालने का हमें कोई फायदा नहीं होगा, हमें नाइट्रोजन और फास्फोरस कोई फायदा वहाँ नहीं मिल रहा है। इसी तरह से हम अगर येलो डालते हैं, पी और के वाला डालते हैं, तो पी और के डालेंगे तो पी भी जाएगा पत्ती के अंदर, पोटेशियम भी जाएगा, फास्फोरस पोटेशियम दोनों जा रहे हैं, फिर पोटेशियम की मात्रा थोड़ी कम हो जाएगी और पी उतना काम करेगा नहीं उसको ले जाने में। मेन काम किसका है? पोटेशियम का है। तो यहाँ फिर हमको उतना फायदा नहीं होगा, फायदा होगा लेकिन उतना नहीं होगा। तो हमको जो फायदा मिलेगा तभी मिलेगा जब हमको केवल पोटेशियम डालें। अगर हम केवल के वाला स्प्रे करते हैं, सल्फेट ऑफ पोटाश एसओपी जो है ये, तो क्या होगा, केवल पोटेशियम पोटेशियम ही पत्ती पर आएगा और ये पोटेशियम जब पूरा एब्जॉर्ब होगा, इन दोनों की अपेक्षा ज्यादा होगा। अब ये पोटेशियम जब अंदर आ जाएगा ज्यादा मात्रा में, तो ये पत्तियों से जो सूक्ष्म पदार्थ बने हैं बालियों में ले जाएगा और बालियों का साइज बढ़ेगा, दानों का आकार बढ़ेगा और अच्छी उपज मिलेगी। तो ये आपको समझ में आया होगा कि जरूरत जब पोटेशियम की है तो हमें पोटेशियम ही डालना है, नाइट्रोजन फास्फोरस नहीं डालना है। अगर हम दूसरा डालेंगे तो कोई फायदा नहीं होगा। एक तो पोटेशियम का एब्जॉर्प्शन दूसरे तत्वों की प्रेजेंस में कम हो जाएगा और उतना काम नहीं आ पाएगा, तो दूसरे तत्व जो हमने डाले वो काम में नहीं आ पाएँगे। तो ये एक कारण रहता है। फिर आप देखिए कि हमें सबसे ज्यादा किसकी जरूरत है? पोटेशियम की जरूरत है। यहाँ पोटेशियम कितना है? 19%। यहाँ पोटेशियम कितना है? 34%। यहाँ पोटेशियम कितना है? 50%। तो हमें देखिए सबसे ज्यादा डालने में एक तो हमें सबसे ज्यादा पोटेशियम यहीं से मिलेगा, सबसे प्रतिशत में हमें सबसे ज्यादा यहाँ मिलेगा। तो हमें इसका ही प्रयोग करना चाहिए एसओपी का, सल्फेट ऑफ पोटेशियम का। तो आप इसका छिड़काव करेंगे इस उर्वरक का, तो आप ध्यान कीजिए हमें पोटेशियम छिड़कना है तो हमारे उर्वरक में केवल पोटेशियम होना चाहिए, नाइट्रोजन फास्फोरस सल्फर होंगे तो हमें कोई उसका फायदा नहीं मिलेगा।
और ज्यादा से ज्यादा आप इसका एक प्रतिशत तक का ही घोल बनाएं, ज्यादा ना बनाएं। एक प्रतिशत का मतलब होता है एक ग्राम प्रति लीटर पानी में आप इसको घोल दें, ओ सॉरी दस ग्राम प्रति लीटर घोल दें, तो ये एक प्रतिशत का बन जाएगा। प्रतिशत को जब हम दस से गुणा कर देते हैं तो वो ग्राम प्रति लीटर में आ जाता है। तो आपको एक प्रतिशत मतलब दस ग्राम प्रति लीटर घोलना है और फसल के अनुसार करीब दो सौ लीटर पानी एक एकड़ में लग जाता है, उस हिसाब से इसका छिड़काव करें। तो आपको समझ में आ गया होगा कि इन तीनों फर्टिलाइजर में कौन सबसे अच्छा रिस्पॉन्स देगा, किसके सबसे अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। इस वाले के आएंगे क्योंकि फसल को जरूरत है पोटेशियम की, तो पोटेशियम ही मिल रहा है और सबसे ज्यादा मात्रा में मिल रहा है। अगर आपके पास एमओपी है, एमओपी में साठ प्रतिशत रहता है, तो उसमें जो आ, आप उसका भी छिड़काव कर सकते हैं। अगर आप पे एमओपी है, म्यूरेट ऑफ पोटाश है, इसके अंदर साठ प्रतिशत रहती है, तो आप इसका भी छिड़काव कर सकते हैं। तो या तो आप एसओपी ले लीजिए, सल्फेट ऑफ पोटाश ले लीजिए, या म्यूरेट ऑफ पोटाश ले लीजिए, तो ये बहुत अच्छे आपको रिजल्ट्स देंगे। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि हमें पोटेशियम देना है तो उसमें केवल पोटेशियम ही वाला तत्व होगा, तो हमको ज्यादा बेनिफिट मिलेंगे और दानों की उपज भी क्या होगी, ज्यादा होगी। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है, आपको फ्लावरिंग जब बाली निकल रही तभी करना है और इसका ध्यान रखना है कि एक ही प्रतिशत हो, इससे ज्यादा जाएगा तो नुकसान हो सकता है। दूसरा स्प्रे आप दस से पंद्रह दिन बाद कर सकते हैं, तो दो स्प्रे कर लीजिए, लेकिन पहले स्प्रे में बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन मत कीजिए, जलने का डर रहता है। और ये आपको अच्छे रिजल्ट देंगे। ये भी घुलनशील है पानी में और एमओपी एसओपी दोनों ही घुलनशील है। लेकिन जो एसओपी आता है वो जीरो जीरो पचास के नाम से आता है, ये बहुत इस नाम से ज्यादा फेमस होता है, और म्यूरेट ऑफ पोटाश एमओपी के नाम से ज्यादा फेमस है। तो आप देख लीजिए, इनमें से जो आपको मिल जाए उसका आप स्प्रे कर दीजिए, तो आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और दानों की उपज भी आपको अच्छी मिलेगी, जिससे दाना मजबूत बनेगा, बाली मजबूत रहेगी, दाने का वजन मोटा रहेगा, भारी रहेगा। इसी तरह की चर्चा सुनने के लिए आप कृषि किसान प्लेलिस्ट को देखिए, जिसमें मैं हिंदी में चर्चा करता हूं। और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और इन वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इनका लाभ मिल सके। धन्यवाद।